Hello everyone, welcome to my vlog Moog Tattoos Goa. I hope आप सब लोग ठीक होंगे। मूग और मैं भी बिल्कुल ठीक है। हमारे मूग टैटूज Goa के ओनर भैया आज थोड़ा नाराज़ थे, पता नहीं क्या हो गया था, मूड ख़राब था। और ये टैडी मैं स्टूडियो से लेकर आई थी मूग के लिए खेलने के लिए, क्योंकि दो दो थे। तो मूग गुस्सा कर रहा था, पता नहीं क्यों, उसे पसंद नहीं है, वो जेलस फील करता है। आप किसी को प्यार कर रहे देखो कैसे नोच रहा था। तो मैंने फिर भी उसके साथ ट्राई किया क्योंकि बोर हो रहा था, तो मैंने सोचा खिलाते हैं, वैसे भी बोर हो जाता है, अकेला दिन में सोया रहता है। उसके बाद मैं स्टूडियो आ गई थी और एक मैं रील शूट कर रही थी इंस्टाग्राम के लिए। तो गाइज़ आप मेरे इंस्टाग्राम पे जाके देख सकते हो और प्लीज़ फॉलो कीजिए मुझे मूग टैटूज़ Goa. और यहाँ भी अगर आप नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो रील शूट हो गई थी और भी मैंने एक दो रील शूट कर ली थी और उसके बाद मैं चली गई थी हार्डवेयर की शॉप पे। एक्चुअली बेड का प्लाई बहुत कच्चा हो गया था तो नया लेना था और उसके साथ मैंने हाथों हाथ जो एक्स्ट्रा लकड़ी बची थी वुडन, तो उसका हमने प्लाई मतलब जो बोर्ड था वो उसको कटा लिया शेप में। एक्चुअली मैंने सोचा Painting करना फिर से मैं स्टार्ट कर देती हूँ, मैंने स्टॉप कर दिया था तो इसको टुकड़ों टुकड़ों में काट दिया था। गाइस ऐसा नहीं कि हमारे tattoo आर्टिस्ट एक आर्टिस्ट के लाइफ में सब स्मूथ चलता हो। एक्चुअली अभी सीज़न डाउन था, बारिश थी काफ़ी, तो मेरे पास क्लाइंट बिल्कुल भी नहीं थे दस बारह दिन से। मैं बहुत कभी कभी परेशान हो जाती हूँ, फ्रस्ट्रेट हो जाती हूँ, बट ठीक है, आपको कंटिन्यू करना है, आप गिव अप नहीं कर सकते हो। आर्टिस्ट का यही होता है, और भी आर्टिस्ट होंगे वो मुझसे रिलेट करेंगे। तो ये गाइस मैंने तब तक के लिए कैनवास ले लिए थे, एक बड़ा कैनवास लिया था क्योंकि मैं ganesh ji की Painting बनाना चाह रही थी। तो आप प्लीज़ इंस्टाग्राम पे जाकर देखना। ये देखो मैंने अनबॉक्सिंग कर ली थी और फिर मैं ड्रॉ कर रही थी ganesh ji की Painting. इसमें काफ़ी समय लगने वाला है, चार पाँच दिन, क्योंकि इतने जल्दी नहीं होगा, बड़ी Painting है। तो ये छोटा सा तो मैंने बना लिया था स्माइल वाला। I hope आप लोग को अच्छा लगा होगा। आप प्लीज़ मेरे प्रोफाइल पे जाके देखना और फॉलो सब्सक्राइब कर देना, आप मेरे चैनल पे न्यू हो तो। तो ये देखो मैस भी हो जाता है <laughs> पेंट के बाद, बट ठीक है। और ये देखो फाइनली बन गए थे, पेन पेंसिल से मैंने बना दिया था स्केच उनका। और गाइज ये मैंने न्यू ना व्लॉग के लिए एक वो लिया है selfie stick, I mean tripod stand. उतना क्वालिटी ठीक है, मतलब उसका ओके ओके मीशो से मंगाया था। और उसके बाद फिर मैंने पेंट करना स्टार्ट कर दिया था। ये देखो, क्योंकि इसमें येलो कलर और बहुत सारे कलर्स थे। मेरी गन्नू जी की Painting के लिए मतलब इतनी कलरफुल होने वाली थी गाइज, आप लोगों को बहुत पसंद आएगा। मैं ज़रूर रील भी इस रील में शेयर करूँगी। तो गाइज़ हमेशा लाइफ स्मूथ नहीं चलती है और मैंने सोचा कि क्यों ना एक नया स्टार्ट लिया जाए कि मैं अपनी पेंटिंग्स बना के बेचना सेल कर, बेचना चालू कर दूँ, सेल करना। तो गाइज़ अगर आप लोग को भी इंटरेस्ट है ख़रीदना है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हो या मेरे इंस्टाग्राम में डीएम में आप मुझे मैसेज कर सकते हो। और काफ़ी सारा मैं अभी नए नए पेंटिंग्स बनाऊंगी क्योंकि रेंट निकालना होता है, मैं बहुत सारी चीज़ होती है एक आर्टिस्ट के लाइफ में, इतना इजी नहीं होता और उसकी फैमिली उसको support ना करे, वो अकेला खड़ा हो तो बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है। मैं आपसे गाइज़ सारी स्टोरी मैं किसी दिन शेयर करूँगी कि मैं कैसे आर्टिस्ट बनी, tattoo आर्टिस्ट और पेस्ट्री शेफ़ कैसे बनी, क्योंकि एक लड़की के लिए tattoo आर्टिस्ट बनना पहले के समय में भी टफ था और अभी ऑब्वियसली बहुत से लोग बन गए, उनके लिए होगा इजी, बट मेरे लिए उतना नहीं था। मैंने मेरी चीज़ें हमेशा ना मन लगा कर करी है, पूरी करी है और किसी ने साथ दिया हो ना दिया हो, बट मैंने हमेशा करी है क्योंकि मैं अपने ड्रीम्स के लिए जीती हूँ। और मैं सबसे यही कहती हूँ कि अपने ड्रीम्स कभी भी मारना नहीं चाहिए, हमेशा आपको लाइफ में अच्छा, आपको जो पसंद हो आप वो कीजिए। बट एक आर्टिस्ट के लाइफ इतनी ही ईजी नहीं होती गाइस। हम लोग रोज़ नहीं कमाते, अगर हमारे पास क्लाइंट ना हो, कस्टमर ना हो तो हमारे लिए टफ हो जाता है। हम रोज़ नहीं नो कमाते, जब कमाते हैं तो ऑब्वियसली हमें सेव करना पड़ता है, वो भी रेंट भरना है, मटेरियल लेना है, काफ़ी कुछ चीज़ें होती है। तो इसी के साथ ब्लॉग ख़त्म करते हैं। Okay guys, thanks for watching my blog. कल मिलते हैं, बाय बाय।